तो गाइस यार, जैसे कि आपको पता है कि बारिश का मौसम चल रहा है और बारिश के मौसम में जो घास होती है वो बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से बढ़ती है और उसे कट करने में हमें घंटों का समय लग जाता है। लेकिन गाइस अब से ऐसा नहीं होगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको एक घास कटर मशीन बनाकर दिखाने वाले हैं जिसकी मदद से आप किसी भी प्रकार की घास को मिनटों में कट कर दोगे और इससे हमारे समय की काफ़ी ज़्यादा बचत होगी। तो गाइस यार, वीडियो के एंड तक बने रहना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए फिर इस घास कटर मशीन को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमने एक प्लाईबोर्ड को लिया है जिसकी थिकनेस 10 mm है और इसकी लंबाई है 15 इंच और चौड़ाई है 12 इंच। और अब इसके बाद हमने कुछ इस टाइप का एक पहिया लिया है और इसमें हमने एक लोहे की पत्ती को कुछ इस तरीके से मोड़ करके नट बोल्ट की मदद से फिक्स किया है और इसमें हमारा पहिया इस तरीके से रोटेट कर पा रहा है। और इसके ऊपर साइड पर हमने एक होल किया है ताकि हम इसे प्लाईबोर्ड में फिक्स कर सकें। और इसी टाइप से हमने 3 पहिए और लिए हैं और इन चारों पहियों को मैं कबाड़ से लेकर के आया हूं, जो कि कबाड़ वाले ने किसी ख़राब मशीन से निकाल करके दिए हैं। और इन चारों पहियों को प्लाईबोर्ड के चारों कोनों में कुछ इस तरीके से फिक्स करना है। तो इन्हें फिक्स करने के लिए इसके चारों कोनों पर हमें एक एक होल कर लेना है। तो हम ड्रिल मशीन की मदद से फटाफट से होल कर लेते हैं। और अब इन पहियों को इस प्लाईबोर्ड में फिक्स करना है। तो इन्हें फिक्स करने के लिए हमें लेना है नट बोल्ट और इस बोल्ट के नट को खोल करके इसे पहिए की पत्ती में फिक्स कर देना है। और फिर इसे प्लाईबोर्ड में कुछ इस तरीके से फिक्स करके इसकी दूसरी साइड से नट को कस देना है। और इसी टाइप से चारों पहियों को इसके चारों कोनों में फिक्स कर लेना है। तो गाइस आप देख सकते हो कि हमने चारों पहियों को इसके चारों कोनों में अच्छे तरीके से फिक्स कर दिया है। और अब इसके बाद हमने एक मोटर किट को लिया है जो कि आपको मार्केट में 300 रुपये में आसानी से मिल जाएगी। और ये मोटर 220 वोल्ट एसी करंट पर चलती है और इसे प्लाईबोर्ड के एकदम बीचों बीच फिक्स करना है। तो इसके लिए हमें इसकी साइज का एक होल कर लेना है। तो पहले हम कंपास की मदद से इसकी साइज को नाप लेते हैं और फिर इसके मिडल में हम एक गोल सर्कल बना लेते हैं ताकि हमें कट करने में आसानी हो। और अब इस सर्कल के निशान से इसे कट करके इसमें होल कर लेना है।
तो आप देख सकते हो कि इसमें हमने होल कर लिया है और अब इसमें अपनी मोटर को फिक्स कर देना है, जो कि एकदम टाइटली फिक्स होनी चाहिए। और इसे नीचे से करीब 1 इंच उठा करके फिक्स करना है और फिर इसके चारों तरफ सुपर ग्लू लगा करके अच्छे तरीके से चिपका देना है। और आप देख सकते हो कि इसमें हमारी मोटर अच्छे तरीके से चिपक चुकी है। और अब इस मोटर में हमें एक ब्लेड लगाना होगा ताकि वो घास को कट कर सके। तो इसके लिए हमने एक PVC sheet का गोल पीस कट कर लिया है और इसके मिडल में हमने मोटर की शाफ्ट की साइज का एक होल किया है। और अब हमने पेपर कटर की 4 ब्लेडों को लिया है और इन चारों ब्लेडों को इस PVC sheet के चारों तरफ कुछ इस तरीके से फिक्स करना है। तो इन्हें फिक्स करने के लिए हमें क्या करना है कि इसके चारों तरफ थोड़ा थोड़ा फेविक्विक लगा देना है और फिर इन चारों प्लेटों को इसके चारों तरफ कुछ इस तरीके से चिपका देना है। तो आप देख सकते हो कि हमने चारों प्लेटों को अच्छे तरीके से चिपका लिया है। और अब हमें क्या करना है कि जो ब्लेड के पीछे साइड पर होल है उन होल के सेंटर में हमें PVC sheet में होल कर देना है और फिर इन प्लेटों के पीछे साइड पर भी हमें एक एक होल कर देना है। और आप देख सकते हो कि हमने चारों प्लेटों में दो दो होल कर लिए हैं। और अब हमें लेना है छोटे छोटे स्क्रू और इन स्क्रू को होल पर कस करके पेंचकस की मदद से टाइट कर देना है। और इसी टाइप से चारों प्लेटों में हमें स्क्रू को कस करके अच्छे से टाइट कर देना है। इससे क्या होगा कि हमारी प्लेटें अपनी जगह अच्छी तरीके से फिक्स बनी रहेंगी, घास को कट करते वक्त निकलेगी नहीं। और आप देख सकते हो कि हमने चारों प्लेटों में स्क्रू को कस करके अच्छे से टाइट कर लिया है। और अब इसे मोटर की शाफ्ट में फिक्स करना है, लेकिन ये अच्छी तरीके से फिक्स नहीं हो रही है। तो इसके लिए हमने कुछ इस टाइप का एक पाइप का टुकड़ा लिया है, इसे मोटर की शाफ्ट में फिक्स कर देना है और फिर इसमें इन ब्लेडों को फिक्स कर देना है। और अब हमने कुछ इस टाइप का एक कैप लिया है और इस कैप को इसमें कस करके अच्छे से टाइट कर देना है। और एक कैप मोटर में प्रोपेलर को कसने के लिए साथ में ही दिया जाता है। तो आप देख सकते हो कि हमने ब्लेडों को अच्छे तरीके से फिक्स कर लिया है और हमारी घास कटर मशीन बनकर तैयार हो चुकी है। और इसे आगे पीछे करने के लिए हमें एक हैंडल बनाना होगा। तो हमने हाफ इंच UPVC pipe से कुछ इस टाइप का हैंडल बनाया है और इसे हमने नीचे से थोड़ा हीट करके चपटा कर दिया है और इसे इसमें कुछ इस तरीके से फिक्स करना है और फिर इसमें स्क्रू को कस करके अच्छे से टाइट कर देना है ताकि इसमें हमारा हैंडल फिक्स बना रहे। और अब हमने दो वायर लिए हैं और इन दोनों वायर को मोटर के दोनों वायर से कनेक्ट कर देना है और इसमें पॉजिटिव नेगेटिव नहीं होते हैं, तो आप किसी भी वायर को किसी भी वायर से कनेक्ट कर सकते हो। तो हमने दोनों वायर को दोनों वायर से कनेक्ट कर लिए हैं और इसमें हमने टेपिंग भी कर ली है। अब इन दोनों वायर के दूसरे वाले सिरे को हमें इस पाइप के अंदर से डाल करके ऊपर साइड से निकालना होगा। तो इसमें हमें एक होल कर देना है और फिर इस होल से दोनों वायर को अंदर डाल करके इसके ऊपर साइड से निकाल लेना है। और अब इसके हैंडल में हमें एक स्विच लगाना होगा ताकि हम इसे ऑन ऑफ कर सकें। तो इसके लिए हमने कुछ इस टाइप का ऑन ऑफ स्विच लिया है और इसकी साइज़ का हमें यहाँ पर एक कट लगा लेना है। तो आप देख सकते हो कि हमने ऑन ऑफ स्विच की साइज़ का इसमें एक कट लगा लिया है और इस कट से हमें दोनों वायर में से किसी भी एक वायर को निकाल लेना है और फिर इस वायर को बीच से कट करके इसके दोनों सिरों को हमें छील करके इसके अंदर के तार को निकाल लेना है और इस वायर के दोनों सिरों को ऑन ऑफ स्विच की दोनों लेग से कनेक्ट कर देना है। तो आप देख सकते हो कि हमने दोनों सिरों को ऑन ऑफ स्विच की दोनों लेग से सोल्डरिंग कर दिया है। अब इस स्विच को यहाँ पर कुछ इस तरीके से फिक्स कर देना है और आप देख सकते हो कि हमारी घास कटर मशीन बनकर कंप्लीट हो चुकी है। तो चलिए फिर हम इसे चला करके देखते हैं। तो इसे चलाने के लिए इसके जो वायर हैं इसे लाइट से कनेक्ट करना है और फिर हम इसके स्विच को जैसे ही ऑन करेंगे तो हमारी मशीन चालू हो जाएगी। तो चलिए फिर हम इससे घास को कट करके देखते हैं। तो गाइस आप देख सकते हो कि यहाँ पर काफ़ी सारी घास लगी हुई है और अब हम इसे कट करके देखते हैं कि हमारी मशीन कैसा वर्क करती है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि हमारी मशीन कितना अच्छा वर्क कर रही है और इसने कुछ ही समय में कितनी सारी घास को कट कर दिया है। अगर हम इस घास को अपने हाथों से कट करते तो हमें कट करने में काफ़ी सारा समय लग जाता, लेकिन हमारी इस मशीन ने मात्र 1-2 मिनट में ही घास को कट कर दिया है। और इसकी मदद से आप किसी भी प्रकार की घास को कट कर सकते हो, जैसे कि पार्क की घास हो गई या फिर आपके घर के आसपास कहीं पर भी घास जमी है तो आप उसे भी इसकी मदद से अच्छे से कट कर सकते हो। तो गाइस आपको हमारी ये घास कटर मशीन कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बता देना और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए फिर अपनी अगली वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।